बाल गीले और टॉवल से ऐसे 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 ऐसे, ऐसे, ऐसे करते हैं, ये बहुत गलत है। और भाई लोग क्या हाल है? थंबनेल में जो भी तुमने देखा है ना, कोई क्लिक बेट नहीं है। अगर आपके बाल ग्रे हो रहे हैं, अगर आपके बाल थिन हो रहे हैं, अगर पैचेस दिखने शुरू हो गए हैं, बॉल्डनेस आ रहा है, तो हम क्या सोचते हैं? हम सोचते हैं ये जेनेटिक है। पर आपको एक चीज़ जान के हैरानी होगी, आज से तीन महीने पहले जो मेरे स्कैल्प की हालत थी ना, ये देखो फोटो, और इसीलिए मैंने फोटो ले ली थी, मुझे पता था कि लोगों को ऐसा लगेगा कि ऐसा पॉसिबल नहीं है। और आज अब आप मेरे बालों को देखोगे तो बहुत ही ज़्यादा इंप्रूवमेंट है। ये देखो, हर तरीके से दिखा दे रहा हूँ, डेंस, ब्लैक, शाइनी। तो ऐसी क्या मतलब किन किन चीज़ों का मैंने ध्यान रखा तो ये इंप्रूवमेंट हुआ, Hairfall होना रुक गया। क्योंकि लिटरली मैं क्या बताऊं आपको, मैं इतना परेशान हो गया था, इतना डिप्रेस्ड काइंड ऑफ हो गया था। मैं बोला यार अगर अभी बाल चले जाएंगे, क्योंकि मेरे पैचेस बन चुके थे यहाँ पे, आपने देखा ना फोटो में, फोटो में देखो आप, यहाँ पे यहाँ पे ऐसे पैचेस बन गए थे और बाल आ ही नहीं रहे थे। मैं परेशान हो गया लिटरली, मैं किसी को बता भी नहीं पा रहा था। मैं बोला यार, लेकिन आज इस वीडियो को अगर तुमने कंप्लीट देख लिया, कुछ hair care routine, कुछ मिस्टेक्स, ऑयलिंग कैसे करना है, शैम्पू कितना करना है, कंडीशनर कैसे करना है, सब कुछ बताऊंगा, जिससे भाई मुझे रिजल्ट मिला। पहले मैं एक चीज़ क्लियर कर दे रहा हूँ, मैं कोई हेयर एक्सपर्ट नहीं हूँ, ना मैं कोई डर्मेटोलॉजिस्ट हूँ। तो अगर आप मुझसे बोलोगे कि आपके पास सर्टिफिकेशन क्या है, आप क्यों बता रहे हो, तो मैं एक अपना रियल लाइफ एक्सपीरियंस बता रहा हूँ जो मैंने किया और मुझे रिजल्ट मिला। आज आप मेरे बालों को देख सकते हो। और आजकल क्या है ना कि इन चीज़ों को दिखा के अगर यही मैं किसी को बोल दूं, किसी ब्रांड को कि भाई बिफोर आफ्टर ले लो, मुझे अच्छे खासे अमाउंट मिल जाएंगे मेरे अकाउंट में, और वो बोल देंगे ये हमारा क्लाइंट है। बट बेसिक चीज़ें फ्री ऑफ चार्ज बता रहा हूँ, अब ध्यान से सुनो। सबसे पहले बात करते हैं, ये जो एलोपीशिया होती है, मतलब ये जेनेटिक तो होता है, चलो ठीक है, एलोपीशिया जो होता है जेनेटिक होता है, लेकिन हो सकता है कि वो आपको 10 साल बाद होना हो और आप 10 साल पहले ही गंजे हो गए। तो हम इसको बंद नहीं कर सकते, पर हम इसको रोक सकते हैं। समझ रहे हो कहने का मतलब कि अगर आपको 50 में हेयर लॉस या Hairfall होना था और 40 में हो गया तो लापरवाही आपकी है। अब मैं बता रहा हूं किन किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। सो, सबसे पहले और सबसे इंपॉर्टेंट वो है ऑयलिंग। ऑयलिंग कैसे करना ये सुन लो, और अगर आप मिस्टेक कर रहे हो तो उसको सुधार लेना, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको बालों में। सबसे पहले कि ऑयल कौन सा यूज़ करें, तो आप अपने स्कैल्प कंडीशन के हिसाब से, सबका एक स्पेसिफिक ऑयल होता है, किसी को कोकोनट ऑयल सूट करता है, किसी को मस्टर्ड ऑयल तक सूट करता है। लेकिन करने का सही तरीका क्या है, आप उसको वार्म करो, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं, 60 टू 65 डिग्री पे वार्म कर लो, ठीक है। और ऑयलिंग करके भाई कभी बाहर मत जाना, नहीं तो ये जो आपके स्कैल्प है ना, प्रोडक्शन जहाँ से होता है वहाँ पे वो डस्ट पार्टिकल बैठ जाएगा, तो जो प्रोडक्टिविटी है ना आपके बालों की, जो नए बाल आ सकते थे उसको सीधा सीधा हैम्पर करेगा। तो ऑयलिंग का सबसे बेस्ट तरीका जो है, या तो ओवरनाइट ऑयलिंग कर लो, और ऑयलिंग हमेशा बालों के मतलब जड़ में, स्कैल्प में ऐसे सर्कुलर मोशन में आप कर सकते हो इस तरीके से, इस तरीके से क्या होगा कि जो स्कैल्प को ऑयल चाहिए, जो न्यूट्रिशन चाहिए, वो अच्छे से मिल जाएगा। ये सारी चीज़ें मैंने करी इंप्लीमेंट और मुझे रिजल्ट मिला। ऑयलिंग वार्म ऑयल करके और आप उसको फिंगर टिप से ऐसे मसाज दो प्रॉपर। कई लोग क्या करते हैं, ऑयल ऐसे लेते, ऐसे ऐसे कर लेते, तो भाई वो ऊपर ऊपर रह गया, आपके ऑयल जो मेन स्कैल्प को चाहिए वही नहीं मिल पाया। समझो इस चीज़ को। तो ऑयल आपको स्कैल्प में मसाज करके ऐसे इसको अंदर तक पहुंचा देना नरिशमेंट, ताकि आपके बाल घने, काले और सुरक्षित रहें। तो ये अब बात करते हैं कि ऑयलिंग कितना है, कि मतलब कितना करना चाहिए। मैं क्या कर रहा था, मैं थोड़ा एक्सेस ऑयलिंग कर रहा था। मुझे लग रहा था ऑयलिंग अगर मैं करता रहूँगा, हर दिन करूँगा, तो जो मेरे बाल है, तो फिर मुझे मतलब मेरी एक फ्रेंड है और वो डर्मेटोलॉजिस्ट है, बहुत अच्छे लेवल पे है, तो उससे मेरी बात बात हुई, डिस्कशन हुआ, तो उसने मुझे यही सजेस्ट किया कि ऑयलिंग वंस अ वीक बहुत है। डिपेंड करता है, अगर आपका जो हेयर कंडीशन है, स्कैल्प ड्राई है, तो आप ट्वाइस अ वीक कर सकते हो, लेकिन हर दिन ऑयलिंग सही नहीं होता। आपको हफ्ते में दो बार, और ओवरनाइट अगर आपने ऑयलिंग कर लिया, अगले दिन सुबह शैम्पू कर, कर, करोगे आप। उसके बाद शैम्पू का एक कंडीशन है जो हम लोग गलती कर रहे होते हैं, मैं भी कर रहा था। शैम्पू को हम क्या करते हैं ना कि बालों पे पूरा ऐसे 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 घस देते हैं। अब उसमें कुछ केमिकल्स होते हैं, देखो कितना भी कोई सल्फेट फ्री शैम्पू बना ले, कुछ भी बना ले, थोड़ा बहुत केमिकल होता है, तो हमारे हेयर को डैमेज करता है। आपको शैम्पू को हाथ में लेके ना इस तरीके से स्कैल्प पे लगाना है। यही गलती करते कई लोग, कई लोगों को पता ही नहीं होता। आपको स्कैल्प पे लगाना, क्योंकि शैम्पू का काम क्या है, वो शैम्पू आपके स्कैल्प को साफ करता है, जो भी ऑयल है, डर्ट है, जो भी चीज़ें उसको हटाता है। तो आपको स्कैल्प पे शैम्पू करना है, ठीक है। ये सारी आदतें आप बदलोगे ना, देखना कितना अच्छा रिजल्ट आएगा। मुझे मिला तो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। अब एक गलती और जो मैं खुद करता था भाई, जिसकी वजह से मेरे बाल फिजी, देखो Hairfall कभी भी होगा, Hairloss होगा तो पहले आपके बाल फिजी ड्राई होना शुरू होंगे और उसके बाद टूटेंगे। मैं क्या करता, मैं कंडीशनर लगाता ही नहीं था। क्यों? क्योंकि स्टाइलिंग में दिक्कत होती थी मुझे, मुझे पफ नहीं बन पाते थे। कंडीशनर के बाद बाल थोड़े हल्के से हो जाते ना। फिर मुझे पता चला कि नहीं, कंडीशनर इंपॉर्टेंट है, और जब से मैंने यूज़ करना शुरू किया तो मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट मिला। तो शैम्पू के बाद आपको कंडीशनर यूज़ करना ही करना है। फिर से बोलूँगा कि शैम्पू और कंडीशनर अपने स्कैल्प कंडीशन के हिसाब से चुनो, कोई भी रैंडम मत उठा लो, किसी का भी एडवर्टीजमेंट देख लिया और उठा लिया, नहीं। अगर आपके स्कैल्प, ध्यान से सुनो, अगर आपका स्कैल्प ड्राई है तो आपको ऐसा शैम्पू और कंडीशनर चूज करना है जो मॉइस्चर दे आपके स्कैल्प को, नरिश करे। अगर आपका स्कैल्प एक्सेस ऑयली है तो आपको ऐसा शैम्पू और कंडीशनर यूज करना है, चूज करना है जो एक्सेस ऑयल को हटा के और ऑयल बैलेंस करे, क्योंकि एक्सेसिव ऑयल भी स्कैल्प पे अच्छा नहीं होता, बैलेंस होना चाहिए। ये ये बात है। तो ये तो होगी बात ऑयलिंग की, शैम्पू, कंडीशनर। अब बात करते हैं कुछ गलतियां जो इंपैक्ट कर रहा है आपके हेयर ग्रोथ को। वो है जो हेयर ब्रश है कभी दूसरे का यूज़ मत करो, अपना पर्सनल रखो। मैं आपको फिर से बोलूँगा, उसका रीज़न क्या है, कुछ स्कैल्प इन्फेक्शंस होते हैं जो बैक्टीरियाज दूसरे के स्कैल्प से आपके स्कैल्प पे ट्रांसफर हो जाते हैं और Hairloss, Hairfall, ये जो पैचेस बनते हैं ना वाइट वाइट से दिखने लगते हैं कई बार, कई बार वो हेयर, अ, स्कैल्प इन्फेक्शन भी होता है। ठीक है, क्योर करने के बाद टाइम से वो चला जाता है, टेम्पररी होता है, बट कई बार टाइम पे आपने क्योर नहीं किया, आपका ध्यान नहीं गया, तो वो आपके लिए बहुत बड़ी दिक्कत का कारण बन सकती है ये चीज़ें। तो हेयर ब्रश अपना पर्सनल, किसी से शेयर मत करो, पहला। दूसरा, कभी भी गीले बाल को ना हम लोग क्या करते हैं, दिखाता हूँ आपको, बाल गीले और टॉवेल से ऐसे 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 ऐसे, ऐसे, ये, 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 ऐसे करते हैं, ये बहुत गलत है। बाल गीले हैं, इस पे वेट है, इस, ठीक है, मतलब ये हैवी हो रखा है ना, और गीले बाल को जब आप ऐसे ऐसे करते हो ना तो स्कैल्प से बाल खींचते हैं, फिर वो कमज़ोर हो जाता है और वो टूटने लगता है। तो आपको ये गलती नहीं करनी है, ठीक है। एक और इंपॉर्टेंट बात, अगर आप चाहते हो कि आपके जो बाल हैं अच्छे रहे, काले रहे, फिजी ना हो, तो आपको रेगुलरली इसको ट्रिम कराते रहना है। स्प्लिट एंड्स क्रिएट हो जाते हैं अगर आप ट्रिम नहीं कराते हो ना, तो अभी तो मैंने करवा रखा है इसलिए मैं ठीक से लग रहा है, ठीक है, अभी वो डस्ट है थोड़ा इस वजह से टॉवल से हो गया, नहीं तो ये जो है ना, ये ऐसे करके और लास्ट में यूं ऐसे ट्रिम करा लो स्प्लिट एंड्स को, इससे आप देखोगे कि बाल जो आपके बहुत सही रहेंगे, रेगुलर ग्रोथ होता रहेगा। मैं ये नहीं कह रहा कि मतलब साइंटिफिकली कि जितना ट्रिम कराओगे उतना ग्रोथ होगा, नहीं, इसका मेन कारण ये होता है कि जो स्प्लिट एंड्स होते हैं ना, वो फिर आपके बालों को फिजी बनाते हैं, कॉम्ब फंसता है और वो स्कैल्प से खिंचता है, जो भी बाल आपके वो स्कैल्प से खींचते हैं, तो इन वजह से आपको Hairfall या हेयर लॉस हो रहा है। तो genetic is not only reason, हमेशा जेनेटिक नहीं बोल देना कि नहीं जेनेटिक इसलिए हो रहा है। मैंने कई लोगों को देखा है वो अपने यंग एज में अपने बाल गंवा देते हैं, और भाई बाल जो है ना ये हिडन क्राउन है फॉर मेन, ठीक है। तो इस वजह से इन चीज़ों को इम्प्लीमेंट करना, मुझे रिजल्ट मिला है तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको भी बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। सो गाइज, बहुत सारी और चीज़ें हैं, तो ये तो पार्ट वन है। अगर आपको पार्ट टू चाहिए तो कमेंट सेक्शन में बता देना कि और कुछ चीज़ें आप इन डिटेल जानना चाहते हो, क्योंकि यहाँ मैं एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, जिससे मैंने खुद अपने बाल आज देखो, आज बहुत नज़र ना लगे, बस बहुत अच्छे बाल हो चुके हैं मेरे, काले घने शाइनी, कहीं कोई पैचेस नहीं। और फोटो में आपने देखा कि क्या हाल था, यहाँ से तो गायब ही हो गए थे, तो बच गए सही टाइम पे। तो आप भी सही टाइम पे एक्शन ले लो। I hope आपको इस वीडियो से बहुत मदद मिलेगी, और अगर कंटेंट पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं कल नई वीडियो के साथ। Till then stay safe, take care, bye bye.